RBS Classes The परीक्षा गुरु में आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। आप अधिक से अधिक इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। मैं पंकज दुबे आपको संस्कृत पढ़ाऊंगा TGT PGT UGC के लिए। ध्यान दीजिए, आप बहुत ज़्यादा संस्कृत के विद्वान हैं, फिर भी आपको संस्कृत में व्याकरण पढ़ना चाहिए। बताया गया है, यद्यपि बहुनाधीसे तथापि पुत्रः पठ व्याकरणं स्वजनः स्वजनोऽपि सकलः शकलो शक्री सकृत। हे पुत्र, यद्यपि बहुनाधीसे, यद्यपि आपने बहुनधीसे बहुत पढ़ा है, तथापि पुत्रः पठ व्याकरणम। हे पुत्र, फिर भी व्याकरणम पठ, व्याकरण पढ़ो, क्योंकि स्वजनः स्वजनोऽपि सकला शकलो शक्री शकृत। क्या स्वजन है, क्या स्वजन है, आप इसमें तभी अंतर कर पाओगे, क्योंकि एक स्वजन का अर्थ होता है अपने लोग और एक स्वजन का अर्थ होता है कुत्ता। कहीं अपने लोग आए हैं तो कहोगे कुत्ता जी आ गए हैं, इसलिए आपको क्या करना चाहिए, व्याकरण पढ़ना चाहिए। तो सर्वप्रथम आपको ये देखना है कि व्याकरण क्या है। व्याकरण क्या है, आप देखिए कि व्याकरण क्या है, व्याकरण किसे कहते हैं। देखिए व्याकरण क्या है, व्याकरण किसे कहते हैं। व्याकरण, देखिए व्याकरण क्या है, व्याकरण किसे कहते हैं और व्याकरण की क्या परिभाषा है, व्याकरण शब्द बना कैसे है, इसकी व्युत्पत्ति क्या है। व्याकरण शब्द बी आंग क्री और लुट प्रत्यय के योग से बना है। अगर आपसे पूछा जाए व्याकरण शब्द में कितने उपसर्ग लगे हैं, दो। कौन कौन से? बी और आंग, ये दोनों क्या हैं, उपसर्ग हैं। क्री क्या है, धातु है, और लुट क्या है, प्रत्यय है। व्याकरण शब्द बी उपसर्ग आंग उपसर्ग क्री धातु में लुट प्रत्यय जोड़कर बना है। अगर आपसे कोई पूछे व्याकरण में कितने उपसर्ग हैं, तो बी उपसर्ग है और आंग, ये दोनों क्या हैं? उपसर्ग हैं। इसमें कुल दो उपसर्ग लगे हैं। धातु कौन सी है? क्री धातु, और प्रत्यय कौन सा है? लुट प्रत्यय। तो आपको ये ध्यान देना है कि व्याकरण में कौन सा प्रत्यय लगा है। देखिए व्याकरण की परिभाषा, परिभाषा व्याकरण कहते किसे हैं, इसकी क्या परिभाषा है। देखिए नंबर एक परिभाषा है कि व्याक्रियन्ते, व्याक्रियन्ते प्रतिपाद्यन्ते, प्रतिपाद्यन्ते शब्दा अनेनिति व्याकरणम, शब्दाः अनेन इति व्याकरणम, शब्दाः अनेन इति व्याकरणम। अगर आपसे पूछा जाए व्याकरण किसे कहते हैं तो आप क्या बताओगे? व्याक्रियन्ते प्रतिपाद्यन्ते शब्दानेनिति व्याकरणम। अनेन शब्दाः, जिन शब्दों के द्वारा हम क्या करते हैं? प्रतिपाद्यन्ते, शब्दों का प्रतिपादन करते हैं। व्याक्रियन्ते, हम शब्दों को अलग-अलग करते हैं, उनके प्रकृत और प्रत्ययों को अलग कर देते हैं, उन्हीं को हम क्या कहते हैं? व्याकरण कहते हैं। कहीं कहीं पर लिखा रहता है विविच्यन्ते, कहीं कहीं पर लिखा रहता है व्युत्पाद्यन्ते, दोनों सही होता है। व्युत्पाद्यन्ते भी सही है और विविच्यन्ते भी सही है। तो अगर आपसे पूछा जाए व्याकरण किसे कहते हैं, तो आप बताओगे जिसके माध्यम से प्रकृत और प्रत्ययों का प्रतिपादन किया जाता है उसी को हम क्या कहते हैं? व्याकरण कहते हैं। देखिए व्याकरण की परंपरा बहुत प्राचीन है। प्राचीन काल से ही व्याकरणिक ग्रंथ लिखे जा रहे थे। हमारा वेद अनेक प्रकार के शाखाओं में बटा हुआ था। जो हमारे चार वेद हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, इसमें से जो वेद थे, जैसे ऋग्वेद है, इसके वर्तमान में पांच शाखाओं के विषय में वर्णन मिलता है, साकल, वास्कल, आश्वलायन, सांख्यायन, मांडुकायन। इन शाखाओं को प्रत्येक ऋषियों द्वारा अपने शिष्यों को पढ़ाया जाता था। शिष्य पढ़ते थे तो उस समय वेद श्रुति परंपरा पर थी, लेखन का कार्य नहीं होता था। इसी कारण से वेद को अम्नाय, स्वाध्याय, आगम, निगम इत्यादि नामों से जाना जाता है। जब ऋषियों ने अपने बच्चों को एक एक शाखाओं को पढ़ाया तो उसमें जो त्रुटियाँ थीं, उन त्रुटियों को सुधारने के लिए कुछ सिद्धांत बनाए। वही सिद्धांत व्याकरण कहलाए। वो क्या थे? इसी कारण वो व्याकरण का जो ग्रंथ था, उसे हम प्रातिशाख्य कहते हैं। व्याकरण का जो ग्रंथ है, ये व्याकरण के ग्रंथ को हम क्या कहते हैं? प्रातिशाख्य कहते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि व्याकरण के भेद, व्याकरण के भेद, देखिए व्याकरण के मूलतः दो भेद हैं। पहला भेद है वैदिक व्याकरण। पहला भेद क्या है? वैदिक व्याकरण। पहले भेद को हम क्या कहते हैं? वैदिक व्याकरण। आपके मन में विचार आएगा वैदिक क्या है? तो वेद व्यवहार ज्ञापकः, वेद व्यवहार ज्ञापकः इति वैदिकः। अगर आपसे पूछा जाए वैदिक क्या है तो आप बताएँगे वेद व्यवहार ज्ञापकः इति वैदिका। जिन ग्रंथों से वेद के विषय में वर्णन मिलता है उसी को हम वैदिक व्याकरण कहते हैं। हुआ क्या, ऋषियों ने शाखाओं को अधिकृत करके एक व्याकरण ग्रंथ लिखा जिसका नाम प्रातिशाख्य पड़ा। जिसका नाम क्या पड़ गया? प्रातिशाख्य पड़ गया। अगर आपसे पूछा जाए प्रथम वैदिक व्याकरण क्या है, तो प्रथम वैदिक व्याकरण प्रातिशाख्य है। तो आप सोचोगे इसका नाम प्रातिशाख्य क्यों पड़ा? क्योंकि शाखायाम शाखायाम अधिकृत कृतम ग्रंथम प्रातिशाख्यम, जहाँ पर शाखाओं को अधिकृत करके किसी ग्रंथ की रचना होती है उसी ग्रंथ को हम प्रातिशाख्य कहते हैं। अगर आपसे पूछा जाए वैदिक व्याकरण का प्रथम ग्रंथ क्या था, तो प्रातिशाख्य था। इसके बाद लौकिक व्याकरण आता है। लौकिक व्याकरण हुआ क्या, इन लोगों ने वेदों के सिद्धांतों को बना करके व्याकरण तो बनाया था, लेकिन वो व्याकरण अलग-अलग जगह था, एक जगह अस्थाई नहीं था। अनेक ऋषियों ने अपने सिद्धांतों को लिखा। उसी क्रम में एक व्याकरणिक होते हैं, व्याकरणिक होते हैं जिनका नाम पाणिनि होता है। वो एक बार भगवान शंकर की आराधना कर रहे थे। आराधना करते करते भगवान शंकर प्रसन्न हो जाते हैं और प्रसन्न होकर के उन्होंने अपने डमरू को बजा दिया। और जब डमरू को बजाया, डमरू को बजाने से चौदह ध्वनियाँ निकली। वही चौदह ध्वनियाँ शिव सात शिव सूत्र जाल कहलाई, माहेश्वर सूत्र कहलाई। तो लौकिक व्याकरण क्या है, पहले इसे देखिए। लोक व्यवहार ज्ञापकः, लोक व्यवहार ज्ञापकः इति लौकिकः इति लौकिकः। देखिए, जिस व्याकरण ग्रंथ में लोक के विषय में वर्णन हो, उसी को हम क्या कहते हैं? लौकिक व्याकरण कहते हैं। तो पाणिनि जी ने जब प्रार्थना किया भगवान शंकर की तो भगवान शंकर प्रसन्न हुए और डमरू को चौदह बार बजाया। उसी पे नंदिकेश्वर ने एक श्लोक लिखा कि नृत्यावसाने नटराज राजो ननाद ढक्काम नव पंचवारम उद्धर्तु कामः सनकादि सिद्धान एतद्दुमरसे शिवसूत्रजालम। नटराज राजा, नटराज का अर्थ होता है शंकर। भगवान शंकर के बहुत सारे नाम अमरकोश में दिए गए हैं। भगवान शंकर को शंभु, ईश, पशुपति, शिव, शूली, माहेश्वर, हर, अस्महर, भर्ग, त्र्यंबक, त्रिपुरांतकः, गंगाधरोन्धकृपु, कर्तुध्वंसी, वृषभध्वज, व्योमकेश, भव, भीम, अस्थाणु, रुद्र, उमापति, अहिर्भूधन्न, अष्टमूर्ति, गजारिष्य, महानट। एक नाम महानट है। नटराज राज भगवान शंकर ने नृत्य अवसान, जैसे ही तांडव नृत्य समाप्त हो गया, अवसान का अर्थ होता है समाप्त हो जाना, तब नौ पंचवारम, नौ और पांच को जोड़ दोगे चौदह हो जाएगा। चौदह बार ढक्काम ननाद, डमरू को क्या किया? बजा दिया। और जब बजाया तो उद्धर्तु कामः सनकाद सिद्धान एतद्दुमरसे शिवसूत्रजालम। सनकादि सिद्धांत, जो सनक इत्यादि वैयाकरणिक थे, उन लोगों ने कहा एतद, अरे यह तो शिव सूत्र जालम है, यह शिव सूत्र जाल है। इसी को अधिकृत करके लौकिक व्याकरण का प्रथम वैयाकरणिक ग्रंथ पाणिनि ने लिखा। पाणिनि ने जिस ग्रंथ को लिखा उस ग्रंथ का नाम था अष्टाध्यायी। क्या नाम था? अष्टाध्यायी। इस ग्रंथ का नाम अष्टाध्यायी क्यों पड़ गया? क्योंकि इस ग्रंथ में अध्याय की संख्या कितनी थी? इसमें अध्याय की संख्या आठ थी। पाद की संख्या बत्तीस थी। प्रत्येक अध्याय में चार चार पाद थे, तो आठ गुणे चार कर देंगे बत्तीस। इसमें लगभग चार हजार, लगभग चार हजार सूत्र हैं। कितने सूत्र हैं? चार हजार। और इसकी शैली क्या है? इसकी जो शैली है, ये ग्रंथ सूत्र शैली में लिखा गया। किस शैली में लिखा गया? सूत्र शैली में लिखा गया। अर्थात अगर आपसे पूछा जाए लौकिक व्याकरण का प्रथम ग्रंथ क्या है, तो पाणिनि का अष्टाध्यायी है, जो किस शैली में लिखा गया? सूत्र शैली में लिखा गया। इसको इन्होंने सूत्र में लिखा। तो आपके मन में विचार आएगा सूत्र शैली क्या है, तो पहले आप जानिए सूत्र किसे कहते हैं। अल्पाक्षरम आसंदिग्धम सारवद विश्वतो मुखम अस्तोभनम वद्दाः सूत्रम सूत्रकारा विदु। अक्षरम अल्प, अक्षर क्या हो? कम। आसंदिग्धम, संदेह से रहित हो। सारवद विश्वतो मुखम, और तथ्य से युक्त हो, उसी को सूत्रकारा, जो सूत्रकार लोग हैं, सूत्रम विदुः, उसी को सूत्रकार लोग क्या कहते हैं? सूत्र कहते हैं। आइए अगर आपसे कोई पूछ ले कि सूत्र क्या है, सूत्र की क्या परिभाषा है, तो आप क्या बताओगे? सूत्र की परिभाषा, सूत्र की परिभाषा देखिए, सूत्र की परिभाषा है अल्पाक्षरम, अल्पाक्षरम आसंदिग्धम सारवद विश्वतोमुखम, विश्वतो मुखम अस्तोभनम वद्दः सूत्रम सूत्रकारः विदुः। सूत्रम सूत्रकारः विदुः। अगर आपसे पूछा जाए कि सूत्र की क्या परिभाषा है तो आप क्या बताओगे कि अल्पाक्षरम आसंदिग्धम सारवद विश्वतो मुखम अस्तोभनम वद्दाह सूत्रम सूत्रकार विदु। अक्षरम अल्प, अक्षर क्या हो? कम हो। अक्षरम अल्प, अक्षर क्या हो? कम हो। और यही नहीं, अक्षरम अल्प, अक्षर कम हो। और आसंदिग्धम, वो संदेह से रहित हो। सारवद और तथ्य से युक्त हो। विश्वतो मुखम, किसी आप्त पुरुष द्वारा वो क्या हो? कथित हो। उसी को सूत्रकार, उसी को सूत्रकार, जो सूत्रकार लोग हैं, सूत्रम विदुः, उसी को क्या कहते हैं? सूत्र कहते हैं। तो अगर आपसे पूछा जाए सूत्र की क्या परिभाषा है, तो आप बताओगे अक्षरम अल्प, अक्षर क्या हो? कम हो। आसंदिग्धम, संदेह से रहित हो। सारवद, तथ्य से युक्त हो। विश्वतो मुखम, किसी आप्त पुरुष द्वारा कथित हो, उसी को सूत्रकार, जो सूत्रकार लोग हैं, सूत्रम विदो, उसी को क्या कहते हैं? सूत्र कहते हैं। लेकिन ये जो सूत्र है, इन्हीं सूत्रों में जैसे अकुह विसर्जनीया नाम कंठा, ईचू यशा नाम तालु, इन्हीं का वर्णन, उनकी व्याख्याओं को नहीं लिखा गया अष्टाध्यायी, केवल सूत्र को ही लिखा गया है। और ये जो सूत्र हैं, इन सूत्र के भेद, सूत्र के भेद, ये जो सूत्र हैं, संपूर्ण अष्टाध्यायी में सूत्र के छह भेद हैं, उसके विषय में बताया गया है। संज्ञा चा परिभाषा चा, संज्ञा चा परिभाषा चा, विधिर नियम मेव चा। क्या क्या बताया गया है? संज्ञा चा परिभाषा चा विधिर्नियम एव चा, अतिदेश अधिकारस्य, अतिदेश अधिकारस्य, षड्विधि सूत्रम मुच्यते। षड्विधि सूत्रम मुच्यते। अगर आपसे पूछा जाए सूत्र के कितने भेद हैं, सूत्र के छह भेद हैं। कितने भेद हैं? छह भेद। कौन कौन से? संज्ञा च परिभाषा च विधिर्नियम एव च अतिदेश अधिकारस्य षड्विध सूत्रम मुच्यते। संज्ञा सूत्र, परिभाषा सूत्र, विधि सूत्र, नियम सूत्र, अतिदेश सूत्र, अधिकार सूत्र, यही षड्विधि छह प्रकार के सूत्रम उच्यते। यही छह प्रकार के क्या होते हैं? सूत्र होते हैं। इसके तदुपरांत कात्यायन जी आते हैं। कात्यायन जी ने क्या किया? कात्यायन आते हैं और कात्यायन मुनि ने, जिन्हें इनका एक उपनाम है, इनका उपनाम वररुचि है, इन्हें वररुचि भी कहा जाता है। कात्यायन ने एक ग्रंथ लिखा, वार्तिक लिखा। इन्होंने, इनके ग्रंथ का नाम क्या था? वार्तिक था। इन्होंने वार्तिक लिखा और इसमें लगभग इसकी संख्या पांच हजार थी। अब आपके मन में आएगा ये वार्तिक किसे कहते हैं, वार्तिक की क्या परिभाषा है। वार्तिक की परिभाषा, वार्तिक के विषय में बताया गया है, एक श्लोक है, उक्तानुक्त रुक्तानाम, रुक्ता नाम चिंता यत्र प्रवर्तते, चिंता यत्र प्रवर्तते। उक्तानुक्त रुक्तानाम चिंता यत्र प्रवर्तते, तम ग्रंथम, तम ग्रंथम वार्तिकम माहु, तम ग्रंथम वार्तिकम माहु। एतद वार्तिक लक्षणम। एतद् वार्तिक लक्षणम। अगर आपसे पूछा जाए वार्तिक किसे कहते हैं, आप बताओगे उक्तानुक्तरुक्तानां चिंता यत्र प्रवर्तते तम ग्रंथम वार्तिकम माहु एतद् वार्तिक लक्षणम। उक्तम क्या सही है, अनुक्तम क्या गलत है, यत्र चिंता प्रवर्तते, यत्र जहां पर चिंता प्रवर्तते चिंता की जाए, तम ग्रंथम उसी ग्रंथ को वार्तिकम माहु वार्तिक कहते हैं। एतद् वार्तिक लक्षणम, यही वार्तिक का क्या होता है, लक्षण होता है। क्या सही है क्या गलत है, इसके विषय में जहां विचार किया जाए उसी ग्रंथ को हम वार्तिक कहते हैं और यही वार्तिक का क्या होता है, लक्षण होता है। इनके तदुपरांत भाष्यकार आते हैं, पतंजलि जी आते हैं। पतंजलि जी ने एक ग्रंथ लिखा जिसके ग्रंथ का नाम, ग्रंथ के इनका नाम था महाभाष्य। क्या लिखा? महाभाष्य लिखा। और ये जो महाभाष्य लिखा तो आपके मन में आएगा कि भाष्य किसे कहते हैं, भाष्य की क्या परिभाषा है, भाष्य कहते किसे हैं। इसके विषय में बताया गया है कि सूत्रार्थ वर्णते यत्र, वर्णते यत्र वर्ण सूत्रानुसार भी, वर्ण सूत्रानुसार भी, सूत्रार्थ वर्णते यत्र वर्ण सूत्रानुसार भी, स्वापदानि च वर्णन्ते, स्वापदानि च वर्णन्ते भाष्यः भाष्य विदः भाष्यः भाष्य भाष्यः भाष्य विदः विदुः। कैसे पढ़ेंगे कि सूत्रार्थ वर्णते यत्र वर्ण सूत्रानुसार भी स्वपदानि च वर्णन्ते भाष्यः भाष्य विदः विदुः। यत्र जहां पर सूत्रार्थ वर्णयते, जहां पर क्या किया जाए, सूत्रार्थ वर्णते, सूत्रार्थ वर्णयते अर्थात सूत्रों के अर्थ का वर्णन हो और वर्ण सूत्रानुसार भी एक एक वर्ण किसके अनुसार हो, सूत्र के अनुसार हो। और स्वपदानी च वर्णते, और एक एक पदों का वर्णन हो, उसी को भाष्यविदः भाष्यकार भाष्यम विदुः, उसी को भाष्यकार लोग क्या कहते हैं, भाष्य कहते हैं। अर्थात जहां पर सूत्रार्थ वर्णते, सूत्र के अर्थ का वर्णन हो। जैसे आप देखते हो अकुहु विसर्जनीया नाम कंठा, आ क्या है, कु क्या है, चू क्या है, हा क्या है, इनका जहां पर वर्णन कर दिया जाए, एक एक पदों को लेकर वर्णित कर दिया जाए, उसी को सूत्रकार लोग क्या कहते हैं, भाष्यकार लोग क्या कहते हैं, भाष्य कहते हैं। इन्हीं के विषय में बताया गया है। एक प्रश्न आता है आपके यहाँ, एक प्रश्न आता है मुनित्रय, मुनि त्रय। ये मुनित्रय को हम याद करने के लिए क्या याद करेंगे, पकप। अगर आप पकप याद कर लिए तो क्रम सही आ जाएगा। तो पा से क्या हो गया, पाणिनि। क्या हो गया, पाणिनि। का से कात्यायन और पा से पतंजलि। कभी कभी प्रश्न आता है कि सही क्रम चुने, अर्थात पाणिनि, कात्यायन, पतंजलि, भट्टो दीक्षित, पाणिनि, कात्यायन, पतंजलि, वरदराज, पाणिनि, कात्यायन, पतंजलि, वरदराज, क्या सही है? तो आप क्या याद करोगे, पकप। अर्थात इन्हीं को हम त्रिमुनि भी कहते हैं। इन्हें क्या कहा जाता है, त्रिमुनि। इन्हीं को हम त्रयमुनि भी कहते हैं और इन्हीं को हम मुनि त्रय भी कहते हैं। ये सब सही है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि मुनि त्रय कौन है तो आप बताओगे पाणिनि, कात्यायन, पतंजलि। अगर आपसे पूछा जाए त्रिमुनि कौन है, पाणिनि, कात्यायन, पतंजलि। अब इन्हें मुनि क्यों कहा गया, इन्हें त्रिमुनि क्यों कहा गया? क्योंकि ये ग्रंथ ऋषियों द्वारा लिखा गया। ऋच्छति गच्छत अनयाः इति ऋषयाः, ये ऋषियों द्वारा प्रणीत ग्रंथ है। इसी कारण से इन ग्रंथों को जो लिखने वाले हुए वे मुनि हुए। इसी कारण इन्हें क्या कहा जाता है? त्रिमुनि कहा जाता है। एक प्रश्न यहां से बनता है। अब इसके तदुपरांत ये सारे ग्रंथ बड़े क्लिष्ट थे, आम जनमानस का विषय नहीं था, लोग नहीं पढ़ना चाहते। इसी क्रम में एक ग्रंथकार आते हैं जिनका नाम था भट्टोज दीक्षित। कौन आते हैं? भट्टोज दीक्षित जी आते हैं। भट्टोज दीक्षित आते हैं और भट्टोज दीक्षित ने एक ग्रंथ लिखा जिस ग्रंथ का नाम सिद्धांत कौमुदी था। भट्टोज दीक्षित ने जिस ग्रंथ को लिखा उस ग्रंथ का नाम सिद्धांत कौमुदी था। इस सिद्धांत कौमुदी में भी चार हजार सूत्र हैं और इसमें भी सभी सिद्धांतों का वर्णन है। इसके बाद इन्होंने एक ग्रंथ लिखा प्रौढ़ मनोरमा। क्या लिखा? प्रौढ़ मनोरमा लिखा। यह भी ग्रंथ बड़ा क्लिष्ट था, आम जनमानस का विषय नहीं था, लोग इसे नहीं पढ़ते। इसी क्रम में एक मूर्ख व्यक्ति आता है जिसका नाम वरदराज था। एक बार की कहानी है, वरदराज जी अपने गुरु के यहाँ अध्ययन करने जाते हैं। उनके गुरुदेव उनको जो पढ़ाते थे उनको कुछ नहीं आता था। एक दिन गुरुजी क्रोध में आते हैं, कहते वरदराज अब तुम घर के लिए पदार्पण कर जाओ, लो रास्ते में खाने के लिए कुछ सत्तू है, इनको ले लो। वरदराज जी सत्तू को लेकर घर से निकलते हैं, रास्ते में आते हैं तो रास्ते में एक कुआं पड़ता है। कुएं पर सोचते हैं सत्तू को खा लें। सत्तू खाना प्रारंभ करते हैं तो उनका निगाह पड़ जाती है एक जो घिर्री लगी हुई है जिससे पानी निकल रहा, रस्सी से उस पर चिन्ह पड़ गया। वरदराज जी ने देखा, आए साधारण रस्सी लोहे को काट दी है। तो वरदराज जी वहीं कहते हैं कि करत करत अभ्यास ते जड़ मत होत सुदान, रसरियावत जात है सिल पर परत निशान। वहीं पर वरदराज जी पुनः अपने गुरु के पास वापस जाते हैं और वहां जाकर के वो अध्ययन करते हैं और संस्कृत के उद्भट विद्वान होते हैं। उद्भट विद्वान होने के तदुपरांत वहां से आकर के संस्कृत जगत के लिए अपराजेय ग्रंथ का प्रारंभ करते, क्योंकि आपको पता है सुरखुरु होता हिंसा ठोकरे खाने के बाद, रंग लाती है हीना पत्थर पे घिर जाने के बाद। वरदराज ने जिस ग्रंथ का नाम लिया, लिखा, लिया या लिखा, उस ग्रंथ का नाम है लघु सिद्धांत कौमुदी। क्या नाम है? लघु सिद्धांत कौमुदी। इसी ग्रंथ को लिखा और इसी ग्रंथ के अनुसार आपको व्याकरण पढ़ना है। यही जो लघु सिद्धांत कौमुदी है, इसी लघु सिद्धांत कौमुदी के अनुसार आपको व्याकरण पढ़ना है। यह भी इसकी जो शैली है, यह किस शैली में लिखी गई है, यह ग्रंथ भी सूत्र शैली में लिखा है। किस शैली में लिखा गया है? सूत्र शैली। इस ग्रंथ में सूत्र की संख्या बारह सौ पैंसठ है। यह जो ग्रंथ है, इस ग्रंथ में भी मंगलाचरण हुआ है। क्या हुआ है? मंगलाचरण हुआ। और इस ग्रंथ में जो मंगलाचरण हुआ है वो सरस्वती देवी क्या हुआ है? किस देवी का हुआ है? सरस्वती देवी। तिन्होंने वरदराज जी ने जिस ग्रंथ को लिखा उस ग्रंथ का नाम क्या है? लघु सिद्धांत कौमुदी। किस शैली में लिखा? सूत्र शैली में। कितने सूत्र हैं? बारह सौ पैंसठ सूत्र हैं। इसका मंगलाचरण में किसकी वंदना की गई है? मां सरस्वती की वंदना की गई। इसी के अनुसार आपको व्याकरण पढ़ना है। लेकिन मंगलाचरण कितने प्रकार का होता है, मंगलाचरण क्या है, थोड़ा सा इसके भी विषय में जान जाइए। देखिए जो मंगलाचरण है, ये मंगलाचरण किसे कहते हैं? देखिए मंगलाचरण, ये मंगलाचरण का अर्थ होता है मंगल आचरण। इसकी क्या परिभाषा है? इसकी परिभाषा क्या है? इसके विषय में बताया गया है कि आशीर्वचन संयुक्ता, आशीर्वचन संयुक्ता, आशीर्वचन संयुक्ता स्तुति यस्मात् प्रयुज्यते, यस्मात् प्रयुज्यते। आशीर्वचन संयुक्ता स्तुति यस्मात् प्रयुज्यते। देव द्विज नृपादीनाम नृपादीनाम तस्मिन् नांदी तस्मिन् नांदी इति संगीता, तस्मिन् नांदी इति संगीता। अर्थात जहां पर आशीर्वचन संयुक्ता, आशीर्वचनों के द्वारा यस्मात् स्तुति प्रयुज्यते, जहां स्तुति की जाए उसी को, लेकिन उसमें तीन लोग होने चाहिए, देव, देवता, द्विज, ब्राह्मण, नृप, राजा। इन्हीं को अधिकृत करके यस्मात् स्तुति प्रयुज्यते, जहां पर स्तुति की जाए, मंगल आचरण किया जाए, तस्मिन नांदी संगीता, उसी को नांदी कहते हैं। इनके भेद, इनके तीन भेद होते हैं। एक होता है आशीर्वाद, आशीर, एक भेद होता है आशीर्वादात्मक, दूसरा भेद होता है नमस्कारात्मक, चौथा भेद होता है वस्तु निर्देशात्मक। तो अगर आपसे पूछा जाए मंगलाचरण के कितने भेद हैं? तीन भेद। कौन कौन से? आशीर्वादात्मक, नमस्कारात्मक और वस्तु निर्देशात्मक। तो मंगलाचरण की क्या परिभाषा है? जहां पर आशीर्वचन के द्वारा देवता को, ब्राह्मणों को, नृप को अधिकृत करके स्तुति की जाए, उसी को हम क्या कहते हैं? मंगलाचरण कहते हैं। यही मंगलाचरण की परिभाषा है। इसी क्रम में अब हम आपको माहेश्वर सूत्र क्या है इसके विषय में बताते हैं। देखिए माहेश्वर सूत्र, माहेश्वर सूत्र। आपको माहेश्वर सूत्र जरूर याद होना चाहिए। संस्कृत पढ़ने वाले सुधी अध्येता को माहेश्वर सूत्र आना ही चाहिए। देखिए माहेश्वर बना कैसे, इसकी क्या व्युत्पत्ति है, ये शब्द कैसे बना है। मूल शब्द है महेश, और इस महेश शब्द में जब वरच प्रत्यय जुड़ता है तो क्या बन जाता है? महेश्वर। और इसी महेश्वर में जब अड़ प्रत्यय जुड़ जाता है तो क्या बन जाता है? माहेश्वर। क्या बन जाता है? माहेश्वर। अगर अब आपसे पूछा जाए माहेश्वर सूत्र के क्या क्या उपनाम हैं, उपनाम, इस माहेश्वर सूत्र को शिव सूत्र जाल भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? शिव सूत्र जालम कहा जाता है। नंदिकेश्वर ने कहा। इसका एक नाम है पाणिनि सूत्र है। क्या नाम है? पाणिनि सूत्र है। दूसरा नाम है वर्ण समामनाय। वर्ण समामनाय। तीसरा नाम है अक्षर समामनाय। इसके बाद इसका एक नाम है चतुर्दश सूत्र। चतुर्दश सूत्र। इसे प्रत्याहार सूत्र भी कहते हैं। प्रत्याहार सूत्र। इसे डमरू सूत्र भी कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? डमरू सूत्र। इसे शंकर सूत्र भी कहते हैं। तो आइए देखते हैं। इसका पहला नाम है शिव सूत्र जालम। शिव सूत्र जालम किसने कहा? शिव सूत्र जालम नंदिकेश्वर ने कहा। पाणिनि ने प्राप्त किया, इसीलिए पाणिनि सूत्र। भगवान शंकर का सूत्र है, इसलिए माहेश्वर सूत्र। वर्ण समामनाय। समामनाय का अर्थ होता है अभ्यास कराना। इसमें वर्णों का अभ्यास कराया गया है, इसी कारण से इसे वर्ण समामनाय भी कहते हैं। अक्षर समामनाय, इसमें अक्षरों का समा अभ्यास कराया गया है, इसीलिए इसे अक्षर समामनाय भी कहते हैं। चतुर्दश सूत्र, इनकी संख्या चौदह है, इसी कारण से इसे चतुर्दश सूत्र कहते हैं।
प्रत्याहार सूत्र, इन्हीं सूत्रों से प्रत्याहारों का निर्माण होता है, इसी कारण इसे प्रत्याहार सूत्र कहते हैं। डमरू सूत्र या डमरू से उत्पन्न हुआ, इसी कारण इसे डमरू सूत्र भी कहते हैं। इन सूत्रों में इत संज्ञा, इत संज्ञक वर्ण, देखिए इन सूत्रों में इत संज्ञक वर्ण की संख्या चौदह है। इन सूत्रों के जो अंतिम वर्ण हैं, सभी वर्णों की इत संज्ञा होती है, और ये जो इत संज्ञा होती है वह हलंत्यम सूत्र से होती है। और हलंत्यम सूत्र से क्या होती है? इत संज्ञा होती है। और तस् लोपा से, तस् लोपा से उसका लोप हो जाता है। अगर आपसे पूछा जाए माहेश्वर सूत्रों की इत संज्ञा किस सूत्र से होती है, तो हलंत्यम सूत्र से होती है। और इसका लोप किस सूत्र से होता है? तस्य लोपः सूत्र से। आपके मन में विचार आएगा कि ये इत क्या है? इत का अर्थ होता है निष्क्रिय होना। जहां वर्णों को क्या कर दिया जाए, निष्क्रिय कर दिया जाए, उसी को हम क्या कहते हैं? इत कहते हैं। और यही नहीं, जब इत संज्ञा होती है तो तुरंत तस्लोपः सूत्र से उसका लोप हो जाता है। इसी क्रम में कल मैं आपको माहेश्वर सूत्र याद कराऊंगा और उसका क्या महात्म्य है, क्या रहस्य है, इसका भी उद्बोध कराऊंगा। धन्यवाद।